फ्रेंड्स, Electronic आइटम का इस्तेमाल हर घर में होता है। हमारे बहुत काम आने वाले Electronic आइटम होते हैं, चाहे वो वॉशिंग मशीन हो, एसी हो, फ्रिज हो, माइक्रोवेव ओवन हो, गीज़र हो या प्रेस हो, कोई भी Electronic आइटम हर घर में काम आने वाला प्रोडक्ट है। हमें इनका इस्तेमाल भी करना है क्योंकि हमको ये फ़ायदा पहुंचाते हैं, हमारे कामों को आसान कर देते हैं। लेकिन उसके साथ साथ हम उनको इस्तेमाल तो कर रहे हैं, लेकिन हमको जो टेंशन होती है वो हमारे बिजली के बिल की। इस महंगाई के दौर में हमारा जो बिजली का बिल है, हर इंसान की एक टेंशन बना रहता है कि उसको वो कैसे कम करे। हमें इन चीज़ों को इस्तेमाल भी करना है और बिजली के बिल के ऊपर भी हमारा फोकस रहता है, हमारे लिए वो परेशानी का सबब बना रहता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स दूंगा जो आपके काम आएगा और मुझे 110% यकीन है कि आपके बिजली का बिल बहुत कम हो जाएगा अगर आपने इन टिप्स को फॉलो किया। वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबा लें, क्योंकि हम इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो अपने चैनल TM Tech पे लाते रहते हैं ताकि उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं अपना। Hello Friends, मैं Masood Mehdi Rizvi, आपका दोस्त, आज फिर हाजिर हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल TM Tech पे। बिल्कुल सही आपने काम किया है, थंबनेल देख के जो आपने क्लिक किया वीडियो में वही चीज़ आपको मिलने वाली है। मैं आज बताऊंगा कि कौन सी ऐसी फॉर्मूला है, कौन सी ऐसी टिप्स हैं जिनको अगर आप फॉलो करेंगे तो आपके बिजली का बिल कम होने वाला है। जी हाँ, बिल्कुल सही चीज़ मैं बता रहा हूँ। आज मैं आपको वो टिप्स दूंगा जिससे आपके बिजली का टेंशन कम हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है, वीडियो को अभी से लाइक कर दें, क्योंकि उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। क्योंकि आज मैं जो आपको टिप्स बताऊंगा, ये टिप्स आज तक किसी ने आपको नहीं बताई होगी। फ्रेंड्स, इस महंगाई के दौर में हम लोगों को सबसे ज़्यादा जो टेंशन होती है वो इसी बात की होती है कि हमारे बिजली का बिल किस तरह से कम हो जाए, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा आ रहा है, हमको उसके लिए बहुत बड़े-बड़े भुगतान चुकाने पड़ते हैं। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा जिससे आपका बिल कम होगा और आपकी टेंशन भी कम हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, हर घर में Electronic आइटम होता है और वो सब इलेक्ट्रिसिटी से, बिजली से चलता है।
अब हम क्या ऐसा करें जिससे हम उन प्रोडक्ट का, उन Electronic आइटम का यूज़ भी करते रहें और हमारे बिजली का बिल भी किसी तरह से कम हो जाए। हर आदमी के दिल में यही ख्याल रहता है, यही कोशिश रहती है कि किस तरह बिजली का बिल कम किया जाए। आज इस वीडियो में, इस छोटी सी वीडियो में मैं आपको उसी के बारे में बताऊंगा, एक ऐसा फॉर्मूला दूंगा, कुछ ऐसी टिप्स दूंगा जिससे आप अपने बिजली के बिल को कम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हर घर में वॉशिंग मशीन भी है, एसी भी है, रेफ्रिजरेटर भी है, माइक्रोवेव भी है, गीज़र भी है, मिक्सर भी है, इंडक्शन भी है, छोटे छोटे Electronic आइटम्स भी हैं जैसे कि प्रेस है, हेयर ड्रायर है, फ़ैन है, टेबल फ़ैन है, ब्लोअर हैं, तमाम चीज़ें हैं, हमारे ट्यूब लाइट हैं, बल्ब हैं, एलईडी बल्ब हैं। तो इन सब को हमें यूज़ में भी लेना है और हमको इस बात की भी टेंशन है कि अगर हम जितना ज़्यादा इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, जितनी ज़्यादा लाइट्स होंगी, जितने ज़्यादा फैंस होंगे, जितना ज़्यादा हम इस्तेमाल करेंगे, उतने ही ज़्यादा हमारे बिजली का बिल बढ़ जाएगा। तो फ्रेंड्स, हम ऐसा क्या करें जिससे हमारे बिजली का बिल कम हो जाए और हम इन चीज़ों को भी इस्तेमाल कर सकें। तो आज मैं आपको जो फॉर्मूला बताने जा रहा हूँ, जो मैं टिप्स देने जा रहा हूँ, उससे आपकी ये टेंशन ख़त्म होने वाली है। तो फ्रेंड्स, वो क्या फॉर्मूला है? तो फ्रेंड्स, करना क्या है, ज़्यादातर घरों में इन्वर्टर होता है, जिनके पास नहीं है वो ख़रीद लें, क्योंकि इसमें इसका इस्तेमाल होने वाला है। यही वो फॉर्मूला है जिससे आप अपने बिजली के बिल को कम कर सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि इन्वर्टर से हम अपने बिजली के बिल को कैसे कम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, 24 आवर आपकी इलेक्ट्रिसिटी आ रही है, अगर आपके जो बिजली आ रही है वो 24 घंटे आ रही है, तो अब उसमें अगर हम 24 घंटे बिजली की सप्लाई से कोई भी Electronic आइटम को इस्तेमाल कर रहे हैं, हमारे किचन में वर्क होता है, मिक्सर चलता है, गीज़र चलता है, तमाम चीज़ें, पंखे चलाते हैं हम। तो अब आपको करना ये है कि आपका जो इन्वर्टर है, आप दो टाइम ऐसे रख लें एक दिन में, चाहे वो मॉर्निंग के टाइम रख लें, चाहे वो शाम का टाइम रख लें, दो टाइम ऐसे सेलेक्ट करें जिस टाइम पे आपको करना ये है कि आपको अपने जो घर की मेन सप्लाई आ रही है, जहाँ पे आपने देखा होगा इस तरह की एमसीबी लगी होती है, तो एमसीबी को जो न्यूट्रल और फेस होता है उसको कट ऑफ कर, अगर हमारे घर में कोई शॉर्ट सर्किट होता है तो ये एमसीबी ट्रिप हो जाती है, जिसकी वजह से कोई बड़ा हादसा होने से रुक जाता है। तो फ्रेंड्स, जहां पर आपकी ये मेन एमसीबी लगी है, आपको दो टाइम सेलेक्ट करना है, चाहे वो आपके लिए जो भी सूटेबल हो, जो भी वक्त आप सही समझें उस टाइम को आपको लेना है। मॉर्निंग ले लिए और शाम ले लिए। इस टाइम जिस टाइम आपको ज़्यादा वर्क ना करना हो उस टाइम आप ले लिए, और लेने के बाद आप जो आपकी एमसीबी लगी है उसको आप डाउन कर दिए, गिरा के बंद कर दिए, ताकि आपके घर की जो इलेक्ट्रिसिटी है, जो सप्लाई है, वो बंद हो जाए और आपकी पूरे घर के जो भी जहाँ जहाँ आपने इन्वर्टर से कनेक्शन दिए हैं वो उसके ऊपर चले जाएं। अब उससे फ्रेंड्स क्या होगा, मान लिया आपने दो घंटे अपने जो भी इस्तेमाल होने वाली, जो आपके इन्वर्टर का पावर कैपेसिटी है उसके इस्तेमाल होने वाली चीज़ें अगर आपने इन्वर्टर से चलाई, मान लीजिए दो घंटे आपने उसका इन्वर्टर से कनेक्शन कर दिया है, इन्वर्टर से वो चीज़ें चल रही हैं, फ़ैन भी चलता है, एलईडी भी चलती है, एलईडी बल्ब्स भी चलते हैं, और आपकी छोटी मोटी चीज़ें, मान लीजिए साढ़े आठ सौ वाट का आपका इन्वर्टर है तो साढ़े आठ सौ वाट की जितनी भी चीज़ें हैं आप उससे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब आपकी जो सप्लाई है वो इन्वर्टर से है, आपका जो मेन सप्लाई है, जो पावर सप्लाई है वो बंद है। अब उससे होगा क्या, मान लिया आपने सुबह दो घंटे और शाम को दो घंटे ये काम किया, ये फॉर्मूला इस्तेमाल किया, तो चार घंटे आपके इन्वर्टर से आपका जो भी खर्च हो रहा है वो इन्वर्टर से हो रहा है, तो चार घंटे के लिए आपका जो पावर सप्लाई है जिसका आपको पे करना होता है उससे आप चार घंटे, फॉर एग्जांपल आपका पंद्रह सौ रुपये महीने का बिजली का बिल आता है, अगर मान लीजिए ढाई से तीन सौ रुपये भी आपके पर मंथ इस फॉर्मूले को अपना के बच रहे हैं, तो इससे बेहतर महंगाई के दौर में आपके लिए क्या होगा।
बच
तो यही वो ट्रिक थी, यही वो टिप थी जिसकी वजह से आपके बिजली का बिल बिल्कुल कम होगा अगर आप इस फॉर्मूले को आजमाते हैं, इस फॉर्मूले को फॉलो करें। उम्मीद है ये फॉर्मूला, ये टिप आपके पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को शेयर करिए और वीडियो को लाइक करिए, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो अपने चैनल TM TECH पे लाता रहता हूं। बेल आइकन ज़रूर दबा लें क्योंकि हम इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। तो फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये फॉर्मूला कैसा लगा। फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Good bye.